हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं 498A के बारे में। देखिए होता क्या है कि 498A में मैक्सिमम केसेज में तो आपकी एफआईआर दर्ज हो जाती है, लेकिन इसके अलावा एक परिस्थिति ये भी बनती है जहां पर आपकी एफआईआर दर्ज नहीं होती और जो आपकी वाइफ होती है या उसके किसी परिवार के जन के द्वारा court में जाकर के एक कंप्लेंट आपके ऊपर फाइल की जाती है under section 498 and other sections में, और इसमें आपके और आपके परिवार के नाम लिखा दिए जाते हैं। तो इस पार्ट पे बहुत सारे लोगों को बहुत सारी कंफ्यूजन है और आप कैसे बहुत ही आसानी से बच सकते हैं, मैं आपको तरीके बताऊंगा कुछ ऐसे जिससे आप इस 498 के केस को बहुत ही आसानी से डील कर सकते हो। और जैसा आप जानते हो कि अधिकतर झूठे फैक्ट्स इसमें लिखे गए होते हैं, तो वो तो एक अलग बात है, झूठे फैक्ट्स है तो आएंगे भी आपके फेवर में, लेकिन इनिशियली जो हैरेसमेंट होता है उससे बचना ये अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप सारे तरीके जान लेंगे कि अगर ऐसा हुआ है कि आपकी वाइफ ने court में आपके खिलाफ 498 का केस फाइल कर दिया और मजिस्ट्रेट साहब ने उस पर कॉग्निजेंस भी ले लिया और आपको समन इशू हो चुके हैं, तो कैसे आपको चीजों को डील करना है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, प्रैक्टिकल वीडियो है, आखिरी तक वीडियो में रहेगा। अभी तक भी चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें, क्योंकि इस चैनल पर इस प्रकार की इंफॉर्मेटिव वीडियोज मैं आपके लिए लाता रहता हूं। दोस्तों देखिए 498 के केस में जब मजिस्ट्रेट साहब कॉग्निजेंस लेते हैं तो उस समय पे कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोगों के नाम हटा दिए जाते हैं, कुछ सेक्शन कम कर दिए जाते हैं, या कई बार होता है कि सभी लोगों के खिलाफ जो है ऑर्डर हो जाता है, समनिंग ऑर्डर इसको कहते हैं, और समन उसके बाद आपके पास पहुंचता है कि आप court में पर्टिकुलर डेट पे अपीयर हो। अब यहां से आपको क्या करना है, आपके पास क्या-क्या रास्ते अवेलेबल होते हैं, तो इस पर मैं आपको बताने वाला हूं। देखिए पहला रास्ता तो सिंपल है कि आप court में अपीयर हो, जाके अपनी बेल ले लें, लेकिन ऐसा करने में बहुत सारे लोगों को डर भी होता है और कई बार कोई सेक्शन भी ऐसा होता है कि जहां पर अपने को लगता है कि जो trial court होती है, मजिस्ट्रेट court होती है, वो उस पर बेल नहीं देगी, तो हमारा रिस्क होता है। अब हम क्या करें, तो इसके बाद फिर जो ऑप्शन बनता है वो होता है anticipatory bail का, कि पहले आप अपनी anticipatory bail ले लें। तो बहुत सारे लोग समनिंग के बाद जो anticipatory bail में जाते हैं। इससे एक और बेहतर ऑप्शन मैं आपको बताता हूं। आप क्या करिए, 498 IPC के केस में आपको जो समन इशू हुआ, उस समन इशू होने के यानी जो समनिंग ऑर्डर हुआ, उस समनिंग ऑर्डर के 90 डेज के अंदर अंदर एक criminal revision petition फाइल कर दीजिए सेशन court में। अब जो सेशन court होती है वो सेम कंपाउंड में ही, जिसमें आपकी मजिस्ट्रेट court होती है, trial court होती है, वहीं पर सेशन court होती है, यानी जो डिस्ट्रिक्ट judge साहब होते हैं उनके यहाँ पर ये criminal revision petition फाइल होगी। और इसके साथ साथ एक stay पिटीशन भी डलेगी कि जब तक ये criminal revision petition का डिस्पोजल नहीं हो जाता तब तक जो लोअर court की प्रोसीडिंग है, trial court की प्रोसीडिंग है, वो stay हो जाए। और ऐसे मामलों में जनरली आपको stay मिल भी जाता है। अब criminal revision petition को डिस्पोजल होने में कई बार एक साल लग जाता है, कई बार डेढ़ साल और कई बार और ज़्यादा भी लग सकता है। तो ऐसे में तब तक वो सारी प्रोसीडिंग आपकी लोअर court की बंद पड़ी रहेंगी, तो इससे सामने वालों का मनोबल भी टूटता है। उनको लगता है कि इतना, क्योंकि देखिए समनिंग तक केस को पहुंचाने में ही एक साल डेढ़ साल कई बार लग जाता है। अब इतनी मेहनत उन लोगों ने करी वहां तक पहुंचाने में, और उसके बाद फिर केस डब्बा बंद हो गया एक तरह से, तो वो लोग भी कहीं ना कहीं सेटलमेंट पे आ जाते हैं कि भाई ये तो कुछ हो ही नहीं रहा है इसमें। तो ये आपके लिए बेनिफिट है। लेकिन यदि आप जाकर के बेल लेते हैं, court में अपेयर होने लगते हैं, तो उससे तो उनका मनोबल और बढ़ेगा।
सेकंड, इसके अलावा आपके पास एक और ऑप्शन है, जो आपका समनिंग ऑर्डर है उस समनिंग ऑर्डर के खिलाफ आप जो है 482 सीआरपीसी में डायरेक्टली जा सकते हैं कि ऑर्डर ही गलत है और इसको सेटिस्फाइड कर दिया जाना चाहिए, क्वैश कर दिया जाना चाहिए। और वहां पे भी आप सेम एक stay पिटीशन लगा सकते हैं कि लोअर court की प्रोसीडिंग पे आपको stay मिल जाए। तो stay चाहे आपको सेशन court से मिलता है, चाहे आपको हाई court में क्वेश्चन के दौरान मिलता है, दोनों ही परिस्थितियों में आपकी जो लोअर court की, trial court की प्रोसीडिंग्स हैं वो stay हो जाएंगी, उन पर कोई कार्रवाई नहीं होगी और सामने वाले का मनोबल इसमें गिरेगा कि उनके द्वारा इतनी मेहनत से यहाँ तक पहुंचाया गया केस में अब कुछ हो नहीं रहा है। तो ये जो 498 का केस court के द्वारा दायर होता है, इसको लेकर के मैंने देखा बहुत सारी कंफ्यूजन लोगों के मन में होती है, इसलिए आज ये कंफ्यूजन दूर करने हेतु मैंने वीडियो बनाया। आपको समनिंग के बाद के सारे ऑप्शन मैंने आपके सामने रख दिए, बाकी बहुत कुछ आपके पेपर्स पे डिपेंड करेगा, आपके समनिंग ऑर्डर, आपकी कंप्लेंट पे डिपेंड करेगा कि इनमें से कौन सा ऑप्शन आपके लिए बेहतर होता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.